हिल टॉप मेरे खुद के नाम पे और मेरे पाटनरों के नाम पे तीन एकड जगा है यह वी शेप में रोड के दोनों साइड है डांबर रोट टर्च है, एक साइड सवा एकड है, एक साइड पॉने दो एकड है, टोटल तीन एकड हो रही है, आपको ये रेनी सीजन का व्यू दिखा रहा हों में, व्यू देख सकते हैं पूरा मौंटन का व्यू, बारिश में समझ में नहीं आएगा इसके बाद में पुरा डेवलोप्मेंट जब मैं आपको दिखाऊंगा तब आपको समझ में आएगा जो बाजो बॉंडरी बोच साइड रोड है पूरी की पूरी ड्रोन शूट दिखा रहा हूँ आपको यह मेरे एने प्लोट्स भी है बाद में इधर डिमार्केशन करके रखे हुए मैंने यह देखे है इधर से आपन जा रही यह ओने यह पोने दो एकड ए इधर से जो दिख रहा आपको रोड तक यह इधर पोने दो एकड है और उसके सामने रोड के सामने जो पीछे ए एक ब्लेक लाव दिख रहा हुऊ वो वाटरवल है यह वाटर्वेल तक वी शे पे रोड का फ्रंट बढ़ा और पीछे जाके पॉइंट हो जाता है वाटर्वेल को टच है और इसके पीछे यह सब एने प्लॉट्स है कि मेरे खुद के नाम पे वह भी एने प्लॉट्स यह बारिश के बात का जब वीडियो दिखाऊंगा उदर डिमाकेशन सब हो गए तो आपको समझ में आ जाएगा उमरमाली रेलवे स्टेशन बॉम्बे सीएस्टी से आप डायरेक्क कसारा के लिए बैटोगे उसमें एक उमरमाली रेलवे स्टेशन आता है उदर से डारेक्क बस आती है जीब आती है यह देखिए अभी आपको यह पौने दो एकड का आपको मैं दिखा रहा हूँ वीडियो रोड से लेके अंदर तक का यह पेड़ भी आती है राइट में गाउ है लेफ में एने प्लॉट से बीच में यह प्रॉपर्टी है बार बता रहा हूँ बार बार कि आपको विंटर सीजन का वीडियो दिखाऊंगा तब आपको समझ में आ जाएगा मगर जगा पूरी टेबल एंड है रेनी सीजन में कैसा दिखता है इसलिए मैं आपको यह ड्रोन शूट से दिखा रहा हूँ यह मेरी वकिंग पैटर्ण है यह आपन पॉने दो एकड में ते और यह मेरे यह जो रोड दीख रहा है मेरे एने प्लोट का सप्रेट रोड है जगह के पीछे बाजु एक और रोड जाता जीधर वह एने प्लोट का अलग से सप्रेट रोट है गाओ बाजू में होने के कारण लेबर के प्रॉब्लम नहीं रहेंगे अभी आप स्टेशन से जब आते हिए आप व्यू देखिए खाली ड्रोन में पूरा व्यू नहीं आता स्काय का मगर एक्चुल में जब आप बंगले बनाओंगे तो आपको कैसा व्यू दिखेगा ये व्यू नीची से आपको क्लियर दिखेगा कितना ब्यूडिफुल व्यू व्यू स्काय देखिए आप खाली ऐसी जन्नत बहुत कम मिलेगी छोटा सा पार्सल क्लियर टाइटर क्लास वन हमारे खुद के नाम पे ये प्रॉपर्टी है जगा लाल मिट्टी वाली है आप जब समर का वीडियो देखोगे तो लाल मिट्टी क्लियर दिखेगी ये जो बोड लगा ये एने-प्लॉट्स वाले है ये राइट वाली प्रॉपर्टी ये आपहन जो बोड लगा उधर से लेफ्ट में एने-प्स है और राइट वाली प्रॉपर्टी अपनी है अभी पूरा तेबल लैंड है मोटा मोटा पूरा टेबल लैंड है एक दो फूड तो इधर उदर थोड़ा बहुत होता है पूरी अपने प्रॉपर्टी पॉने दू एकड में चल रहे हैं बाजु में सामने गाव है कोकोनट ट्री दीख रहा है तो पानी का लेवल आपको समझ में आ जाएगा जिदर नारियल के पेड़ रहते तो पानी का लेवल कैसा रहता है कि यह पूरी लाल मिट्टी वाली आप प्रोपर्टी पत्तर बहुत कम दिखेंगे आपको बहुत ही कम है आप इधर बहुत अच्छा का सा मैंगो फार्मिंग वगर करके आपका पैसे रिकवर कर सकते हो चोटा सा पार्सल जो बार-बार बता रहा हूँ रेलवे स्टेशन पानी एलेक्रिसिटी क्लियर टाइटल प्रोपर्टी गाव को लगक्या आपको यह रेट में कोही नहीं देग मौंटन व्यू देखिए खाली आप इसमें थोड़े पेड बीच में आगे मैं आपको क्लियर व्यू भी दिखाऊंगा बदब आप शाम को बंगलो बनाके जब आप बंगलो के टेरेस पर बैठते हो तो जो व्यू मिलेगा यह वाटर वैल अपने जगा के लगके है अपनी को क्लियर बता देता हूं पानी का लेवल भी वाटर वैल के अंदर दिखा देता हूं आपको यह पानी का लेवल पानी का लेवल देख चुक है और वाटर वैल के पीछे मेरे खुद के एने प्लॉट से वह भी मैं दे रहा हूं और अगर बल्क बाइंग करोगे तो सिधा 50% डिसकाउंट में आ जाएगा तो मेरे खुद के नाम की प्रॉपर्टिया क्लास वन टाइटल क्लियर प्रॉपर्टी है अटरा साल से में इधर ही कर रहा हूं शापपूर तालुका मुर्बार तालुका में अपना अटरा साल से रे मेरे प्लॉट के एने प्लॉट के वाटर वैल के पीछे उसको रोड एक साइट से अलग से रोड अपनी जगा के इधर से कुछ नहीं है आपको एने प्लॉट लेते तो बैंक लोन भी मिल जाएगा अगरिकल्चर लैंड में जल्दी नहीं मिलता है खाली यह व्यू प्लॉटिफुल स्काइड अलेक्रिक ट्रांसफोर्मर लाइट का ट्रांसफोर्मर आप देख रहे हो वह भी आया हुआ है तो लाइट भी फटाफट मिल जाएगी आपको एक रिसॉर्ट वाले को भी हम लोग ने दिया था उनका बैंक लोन पांस नहीं हुआ है इसके लिए वह ऐसे पड़ी हुई है जगा उनकी यह आगे अपन अभी विंटर सीजन में यह देखिए अभी डैवलोप्मेंट देखिए यह सामने वाली प्रोपर्टी है पौने दो एकर अभी आपको क्लियर समझ में आ जाएगा यह पूरा यह पौने दो एकर एक साइड बंगलो का बॉंडरी एक सेड़ गाव का बॉंडरी किया हुआ है जगा को इतने अच्छा कासा डैवलोप्मेंट आने वाला ऐसे रेट एकरिशेशन होने वाले ना जैसे ही बंगलो और बढ़ेंगे वैसे इधर के रेट बढ़ेंगे तो यह राइट चांस है आपको इन्वेस्ट करने का मेरा तो का में रेगुलर प्रॉपर्टी लेके बेचने का यह अपन पौने दो एकर के अंदर देखिया पूरी जगह अभी आपको क्लियर दीख रहे है पूरा यह अंदर से आपन अभी वापिस रोड के तरफ जा रहे है यह पूरी अपनी पौने दो एकड़ है और रोड के सामने सवा एकड़ अपनी यह देखिए यह सवा एकड़ वी शेप है आपको यह सब ध्रोन शूट से इसके लिए दिखाता हो कि आपको एक आडिया आना चाहिए क्या चीजे आजू बाजू बंद रही है अंदर क्या डैवलोपमेंट से यह अपनी वकिंग पैटिन है यह देखो यह अपना सवा एकड़ मलब रोड से आपन अभी ऐसे अंदर आये हुए यह पोल लगे हुए पानी की यह देखो पानी वाटर वेल इधर तक ही अपनी प्रॉपर्टी है इधर से वापिस आपन बाहर जा रहे है यह सवा एकड़ से यह रोड जगा से आपन वापिस बाहर के तरफ जा रहे है यह रोड टक सवा एकड़ उसके सामने पौने दो पिच्चर आपको समझ में आ गए रहेगा पूरा भी कोकनट ट्रीज वापिस दिखा रहा हूं आपको के पानी का लेवल अच्छा इधर क्यूंकि इधर आगे बहुत बड़ा एक डेम है उसका डेम का बैक वोटर रहता जगा के इधर नहीं अपना इधर से चार किलो मेटर है यह पौने दो एकड़ है अंदर का व्यू वापिस एक बार मौंटन भी आपको दिख सकते इधर यह गाव लखके है तो लेबर का कोई प्रॉब्लम नहीं होगा आपको लेबर जितना अच्छी तरह चाहिए और एक सेक्यूरिटी भी रहेगा ऐसा तो अभी आज इधर के त गुझाइं में इधर बहुत अच्छे खासे रेट अप्रिशेशं म्लेंगे आपको रिए डिस्ट विकॉज समुरूदी हाइवे आ रहा है कल्यान नासिक हायवे से खाली यह 8 किलोमेटर है उम्माली रेल्वे स्टेशन से भी 8 किलोमेटर है आज कल्या नासिक हाई वे फोर टूवे था टूवे से फोर वे हुआ फोर वे से आज एट वे हो रहा है भी तो आप सोचलों के रेट्स क्या बढ़ेंगे इदर तो यह राइट टाइम में इन्वेस्ट करने का वह भी अग्रीकल्चर लेंड में अप्रिसेशन होते हैं मगर बहुत टाइम लगता है मगर अग आपको चीज तो समझ में आहीं गे रहेगे और वह भी अग्रीकल्चर लेंड वन्स अगें मैं आपको बोल रहा हूं कि बैंक में आप पैसा रखने सकते सेफर नहीं है गोल भी एक लिमिट्रेट रख तक आप रख सकते हो हंड्रेंड परसंट सबसीडी आप शेतला बना दो अपनी जगा के अंदर मस्त वाटर पॉर्ण तो जगागा और लुक बढ़ जाएगा तो ऐसे हिल टॉप पे सवा एकड़ और पौने दो एकड़ यह वाटर वेल से आपन बता रहा हूं वापिस आपको यह वाटर वेल से आपन रोड तक आए सवा एकड़ और सामने वाली है पौने दो एकड़ एक बार विजिट करके आप इसको ज़रूर श्वील कीजिए बेस्ट लोकेशन है यह और में रेट देर देर फिर और बढ़ाऊंगा जैसे डैवलोपमेंट करूंगा इधर यह अभी विंटर सीजन का भी वाटर लेवल दिखा देता हूं आपको यह विंटर सीजन में पानी के जहरने अभी भी आ रहे है और यह अपना सवा एकड़ 1. 1.25 एकर्स मिट्टी देख सकते हो पूरा क्लियरली नीचे से यह पोल जो है इसके पीछे अपने अने प्लॉट से जो आपको मैंने बोला डिसकॉंटेट में भी अच्छा कॉंटिटी लोग है तो डिसकॉंट में दे दूंगा अगर आपका ग्रूप बुकिंग रहेगा तो बाकी सिंगल सिंगल प्लॉट तो मैं थोड़ा महेंगे में बेच रहा हूँ यह रेड एंड फर्टाइल स्वाइल है आप देख सकते हो पूरे ड्रोन में इतना क्लियरली नहीं दीख सकता है इसलिए नीचे से भी आपको दिखा रहा हूँ और यह 1.75 एकर्स अपनी रोड में लेफ में सवा और राइट में 1.75 एकर्ती यह अपना वकिंग पैटर्न है मदलब ड्रोन से भी दिखाने का नीचे से भी एक्च्छल जगा दिखाने का रेनी सीजन विंटर सीजन के व्यूँ समर सीजन के व्यूँ भी है मेरे पास तो यह सब अपना वकिंग भी एपने फ्रैंड के बहुत अच्छा ड्यूप्मेंट किया इन्होंने भी लाइट व conveniently अल्हें इन्होंने चार्योण प्रेश邊हींने आहे हुए हां future newL Kant लेकर मौन दोड़ी था है इन्होंने लाए ह schreiben भी लाइक पर छाल लाई असब स्टेशन मिल के हो जाएगा काम संसेट का व्यू देखिए अपना पूरा यह सामने वाटर वैल का अपना जगा कि यह बोरिंग किया हुआ इन्होंने जो एने प्लॉट्स वाले इन्होंने भी बोरिंग किया है तो पानी है इदर गवर्मेंट एप्रूब वाटर टैंक भी यह पानी का टाकी दिख रहा आपको यह तो पानी भी मिलेगा और भी अभी तो बहुत बड़े लेवल पे वो लोग बहुत बड़े डैम से पानी ला रहे पूरे शापूर में तो डोंट मिस सच ओपनिशिटी आपको सब चीजे क्लियर पूरा दिखाया है मैंने डामबर तो रोड पूरा अच्छा कासा डेवलोप्टे कुछ खराब नहीं है कि डैवलोप्मेंट तो बहुत बड़े लेवल पे बढ़ रहा है आपको सब चीजे एकदम क्लियर दिखाई दिया है मैंने तो विजिट कीजिए लास्ट समर सीजन का वीडियो ता ड्रोन से लिया हुआ वो भी आपको दिखा देता हूं कि जब कोई डैवलोप्मेंटी नह लास्ट संर में में मिट्टी दिखाने के लिए और कैसा डैकल्योप्मेंट आ गया है और इत्मार्ड में समझ में आ आ गया कि कैसा कि ए ज़्यूर Midlier अभी इदर मैं भी जैसे जैसे डेवलोप्मेंट आ रहा वैसे रेट बढ़ाता हूँ क्योंकि मेरे भी इतने पैसे लगे हुए तो वह हिसाथ हम लोग भी मारवड़ी है ब्याज के कैलकुलेशन वाले जोलरी शौप वाले तो हमको सब कैलकुलेशन देखने ही पड़ता है तो जितने पैसे लगा है उतना वह इंट्रेस्ट वगर सब अलग से काउंट करके पगड़ते आपको यह पूरा समर ला समर सीजन का वीडियो दिखा रहा और यह पानी का लेवल बारा जून का पानी के जरने अभी भी आ रहे गर्मी में यह देखिए पानी के जरने अभी भी बहते है और तो लास्ट येर का था मदल्द दो साल पहले का था मगर अभी तो क्या गवर्मेंट ने व आगा ग्राम पंचाज से या आप शेतला बनाओ जिस पर हंड्रेट पसंट सब्सीडी गवर्मेंट दे रही है आपको तो मस्त एक वॉटर पॉंड आप आपकी जगा के अंदर भी बना सकते हो पूरा क्लियर अभी मिट्टी दीख रही है आपको कैसी मस्त मिट्टी है पूरी विंटर सीजन में थोड़ी बहुत ग्रास थी मगा अभी तो वो भी एकदम क्लियर आपको दीख रही है तो रेनी सीजन विंटर सीजन समर सीजन सबका आपको वीडियो दिखा दिया हूँ परफेक्ट प्लेस से आपको सेकेंड होम के लिए ऐसे हिल टॉप पे चोटा सा पा